हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे इस Video में class 9th MP board का मैथ्स का ब्लूप्रिंट और रिड्यूस सिलेबस। ठीक है, तो किस चैप्टर में से क्या क्या हटाया गया है ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस Video में। तो बिना वक्त गवाए हम स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर फर्स्ट है जिसका नाम है नंबर सिस्टम। ठीक है, इसमें से कितने नंबर का आने वाला बच्चों? छः नंबर का आएगा, दो एमसीक्यू आएंगे और दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि कौन से चैप्टर में से क्या क्या आने वाला है। तो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप और आप टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आपको अपडेट मिलती रहेगी। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Chapter number one में में से छः नंबर का आएगा, दो ओटी आएंगे बच्चों, दो ऑब्जेक्ट, दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे। इसके बाद चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है पॉलिनोमियल्स, दस नंबर का आएगा बच्चों। इसमें से चार तो ओटी आएंगे बच्चों, एक दो नंबर का आएगा और एक बच्चों आएगा चार नंबर का। इसके बाद चैप्टर नंबर तीन जिसका नाम है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, आठ नंबर का आएगा, इसमें से भी चार ओटी आएंगी और दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, इसके बाद आप देख सकते हैं chapter number four linear equations in two variables, इसमें से आठ नंबर का आएगा, चार ओटी आएंगी बच्चों और दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, इसके बाद चैप्टर नंबर पांच, चैप्टर नंबर पांच जिसका नाम है introduction to Euclid division Euclid geometry, तीन नंबर का आएगा बच्चों, इसमें से इसमें से तीन नंबर का आएगा और एक ओटी आएगी और दो नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। ठीक है ना बच्चों, इसके बाद देखिए आप, ठीक है, चैप्टर नंबर सिक्स में से आएगा लाइन और एंगल्स, पांच नंबर का आएगा, तीन ओटी आएंगी, दो नंबर का क्वेश्चन आएगा। इसके बाद चैप्टर नंबर सेवन जिसका नाम है ट्रायंगल्स, इसमें से भी बच्चों पांच नंबर का आएगा, तीन ओटी आएंगी, एक दो नंबर का क्वेश्चन आएगा। चैप्टर नंबर आठ जिसका नाम है क्वाड्रिलेटरल, सात नंबर का आएगा बच्चों, इसमें से दो ओटी आएंगी, एक दो नंबर का क्वेश्चन आएगा और एक तीन नंबर का आएगा। चैप्टर नंबर नौ पूरा का पूरा डिलीट किया जा चुका है, तो चैप्टर नंबर नौ आपको नहीं करना है। इसके बाद हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर टेन पर, सर्कल्स, छह नंबर का आएगा, दो ओटी आएंगी बच्चों, एक चार नंबर का क्वेश्चन आएगा। चैप्टर नंबर ग्यारह पूरा का पूरा हटाया जा चुका है, चैप्टर ग्यारह आपको नहीं करना है। इसके बाद चैप्टर नंबर बारह हेरोन्स फॉर्मूला, पांच नंबर का आएगा, इसमें से एक नंबर की एक ओटी आएगी और चार नंबर का एक क्वेश्चन आएगा। इसके बाद देखते हैं हम चैप्टर नंबर तेरह सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। ठीक है, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम नाम है इसका, छह नंबर का आएगा बच्चों, एक नंबर का, एक दो नंबर का क्वेश्चन आएगा और एक तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा। ठीक है ना, इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर है हमारा जिसका नाम है चैप्टर नंबर चौदह स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, छह नंबर का आएगा, तीन तो बच्चों ओटी आएंगी, एक तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा। चैप्टर नंबर पंद्रह प्रोबेबिलिटी, ये हटाई जा चुकी है, पूरा का पूरा चैप्टर डिलीट हो चुका है, ये आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना। तो ब्लूप्रिंट देखने के बाद हम देखते हैं कि किस चैप्टर में से क्या क्या हटाया गया है। तो सबसे पहले मैं बता देता हूं आपको, चैप्टर नंबर वन में से कुछ नहीं हटाया है, चैप्टर नंबर टू में से कुछ नहीं हटाया है, चैप्टर नंबर थ्री से में भी कुछ नहीं हटाया है, चैप्टर नंबर फोर में से four point four topic graph of linear equation in two variables, मैं आपको बता देता हूं कहाँ है, पेज में दिखा देता हूं आपको क्या हटाया गया है। मतलब एक्सरसाइज फोर पॉइंट थ्री नहीं करनी है आपको, ठीक है बच्चों, पूरी की पूरी फोर पॉइंट फोर करनी पड़ेगी आपको, फोर पॉइंट फोर करनी है, फोर पॉइंट थ्री नहीं करनी है। इसके बाद हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर पांच, पांच में से कुछ नहीं हटाया है, छह में से कुछ नहीं हटाया है, सात में से हटाया है topic number seven point six inequities in a triangle, ठीक है, वन ट्वेंटी नाइन पेज नंबर पर है। एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर नहीं करनी है आपको, कौन सी एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर नहीं करनी है, इसके पूरी एक्सरसाइज नहीं करनी है। इसके बाद हम बढ़ते हैं चैप्टर नंबर आठ क्वाड्रिलेटर, जैसे कि आपको दिख रहा है इसमें से कुछ नहीं हटाया है, पूरा का पूरा करना है। चैप्टर नंबर नाइन पूरा हटाया जा चुका है, चैप्टर नंबर टेन पूरा करना है, चैप्टर नंबर ग्यारह पूरा हटाया जा चुका है, चैप्टर नंबर बारह हेरोन्स फॉर्मूला, ठीक है, तो चैप्टर नंबर ग्यारह पूरा हटाया जा चुका है। चैप्टर नंबर बारह में से application of Heron's formula in finding area of quadrilateral, मतलब क्वाड्रिलेटरल का जो एरिया जिसमें से पूछा जाएगा वो आपको नहीं करना है। तो पेज नंबर दो सौ तीन पर है, ठीक है, ये आप देख सकते हो दो सौ तीन, यानी कि एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू, ट्वेल्व पॉइंट टू पूरी नहीं करनी है, पर क्वेश्चन नंबर सिक्स और एट करना है, सिक्स भी करना है और एट भी करना है। इसके बाद बढ़ते हैं हम चैप्टर नंबर थर्टीन, थर्टीन में से क्या क्या हटाया गया है मैं आपको बता देता हूँ, कौन कौन सी एक्सरसाइज हटाई गई हैं। जहाँ से थर्टीन पॉइंट वन नहीं, वन नहीं करनी है आपको बच्चों, थर्टीन पॉइंट वन नहीं करनी है, इसके बाद थर्टीन पॉइंट टू नहीं करनी है, और इसके बाद थर्टीन पॉइंट फाइव भी नहीं करनी है, और थर्टीन पॉइंट सिक्स भी नहीं करनी है। चैप्टर नंबर फोर्टीन पूरा करना है, चैप्टर नंबर फोर्टीन पूरा करना है, और चैप्टर नंबर फिफ्टीन पूरा का पूरा हटाया जा चुका है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसके ब्लूप्रिंट पर कि आपका एग्जाम पैटर्न कैसा आने वाला है। तो बच्चों सौ नंबर का पेपर आएगा आपका, ठीक है, जिसमें से पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन आने वाला है, क्वेश्चन आंसर सवाल आएंगे जिसमें अठारह प्लस पाँच इक्वल टू ट्वेंटी थ्री question होंगे और पच्चीस का आपका प्रोजेक्ट के क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना, प्रोजेक्ट के नंबर होंगे। तो अठारह प्लस पाँच, पाँच दिए आएंगे आपके ओटी के, जिसमें से कितने नंबर की ओटी आएंगे बच्चों, तीस ओटी आएंगी, ठीक है। मतलब छः एमसीक्यू आएंगे, छः फिल इन द ब्लैंक्स आएंगे, छः ट्रू फॉल्स आएंगे, सिक्स आएंगे आपकी मैचिंग्स और सिक्स आएंगे आपके वन वर्ड। ये आपका एग्जाम पैटर्न होने वाला है, ठीक है। तो सौ नंबर में से इसको ऐसे डिवाइड किया, पचहत्तर पच्चीस, पचहत्तर का पेपर होगा जिसमें अठारह में आपको सवाल दिए जाएंगे, पांच क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव के होंगे जिसमें से तीस ओटी होंगी टोटल, ठीक है। तो ऐसे आपका एग्जाम पैटर्न होने वाला है। ओके बच्चों, तो वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करना।